हेलो प्यारे बच्चों, welcome to the class. कैसे हैं आप सभी? प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम मुहावरा, मुहावरे का अर्थ और उसका वाक्य प्रयोग करना सीखेंगे। ऐसे कुछ सिलेक्टेड मुहावरे हैं जो कि हर प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। ऐसे मुहावरों का संकलन आज की क्लास में आपके सामने उपस्थित है। जैसे पहला शब्द है, पहला मुहावरा है खून के आंसू रुलाना। खून के आंसू रुलाना, इसका हिंदी अर्थ होता है बहुत सताना या परेशान करना। खून के आंसू रुलाना अर्थात बहुत परेशान करना या बहुत सताना। इसका वाक्य प्रयोग करना सीखेंगे। रामू कलयुगी पुत्र है, वह अपने माता पिता को खून के आंसू रुलाता है। तो कलयुगी पुत्र मतलब खून के आंसू रुलाना, हमको ध्यान देना है। जब यहाँ पर मुहावरा खून के आंसू रुलाना है तो जब वाक्य बनाएंगे प्यारे बच्चों तो वाक्य वाक्य में भी खून के आंसू आना चाहिए। यहाँ पर देखिए, रामू कलयुगी पुत्र है, वह अपने माता पिता को खून के आंसू रुला रहा है। तो खून के आंसू यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, तो समझिएगा। खून के आंसू रुलाना अर्थात बहुत परेशान करना, सताना। रामू कलयुगी पुत्र है, वह अपने माता पिता को खून के आंसू रुला रहा है। अगला है, अगला मुहावरा है खून सवार होना। खून सवार होने का हिंदी अर्थ होता है बच्चों बहुत क्रोध आना, अत्यधिक क्रोध आना। इसका वाक्य प्रयोग करते हैं, उसके ऊपर खून सवार है, आज वह कुछ भी कर सकता है। तो खून सवार होना, क्रोधित होना, उसके ऊपर खून सवार है, आज वो कुछ भी कर सकता है। अगला मुहावरा है खून खच्चर होना। खून खच्चर होने का मतलब होता है बहुत मारपीट या झगड़ा होना। खून खच्चर अत्यधिक मारपीट होना या झगड़ा होना। इसका वाक्य प्रयोग आएगा, सुबह सुबह दोनों भाइयों में खून खच्चर हो गया। सुबह सुबह दोनों भाइयों में मारपीट हो गई, अर्थात सुबह सुबह दोनों भाइयों में खून खच्चर हो गया। अगला मुहावरा है खून पीना। खून पीना का हिंदी अर्थ होता है शोषण करना। कितना तुम तो मेरा खून पी लिए हो इतनी देर से यहाँ परेशान करते हुए। तो खून पीने का मतलब क्या होता है? शोषण करना। अब शोषण करने से अर्थात खून पीने का मुहावरा तो हो गया शोषण करना, मुहावरा हो गया खून पीना, इसका हिंदी अर्थ हो गया शोषण करना। और इसका वाक्य प्रयोग करते हैं, सेठ रामलाल जी अपने कर्मचारियों का खून चूसते हैं, बहुत खून चूसते हैं। खून चूसना या खून पीना एक ही चीज़ है। तो सेठ रामलाल जी अपने कर्मचारियों का बहुत खून पीते हैं या बहुत खून चूसते हैं। यहाँ पर खून पीने का मतलब खून पीने से नहीं है, खून पीने का तात्पर्य है शोषण करना। आगे बढ़ते हैं, अगला मुहावरा है ख्याली पुलाव पकाना। ख्याली पुलाव पकाना, इसका हिंदी अर्थ होता है असंभव बातें करना, अर्थात ख्याली पुलाव, ख्याल, ख्याल मीन्स ख्याली, एक प्रकार से विचार से संबंधी है। तो ख्याली पुलाव पकाना अर्थात असंभव बातें करना। इसका मुहावरा है, अरे भाई ख्याली पुलाव पकाने से कुछ नहीं होगा, कुछ काम तो करिए। आप सिर्फ सोचते रहते हैं, आप असंभव बातें सोचते रहते हैं, करते कुछ नहीं है। तो ख्याली पुलाव पकाना मीन्स क्या हो गया? असंभव बातें करना। अर्थात अरे भाई, ख्याली पुलाव पकाने से कुछ नहीं होगा, कुछ काम तो करिए। अगला मुहावरा है खेल बिगड़ना या खेल बिगाड़ना। इसका हिंदी अर्थ होता है काम बिगड़ना। खेल बिगड़ना अर्थात काम बिगड़ जाना। इसका मुहावरा होगा, अगर पिताजी के साथ, अगर पिताजी ने साथ नहीं दिया तो हमारा सारा खेल बिगड़ जाएगा। अगर पिताजी ने या अगर दोस्त ने, कुछ भी ले लीजिए, कोई भी शब्द ले सकते हैं, अगर उसने हमारा साथ नहीं दिया तो सारा खेल बिगड़ जाएगा। अगला मुहावरा देखते हैं, खून ठंडा होना। खून ठंडा होने का मुहावरा होता है उत्साह से रहित होना या भयभीत होना। कहते हैं ना, अरे भाई तुम्हारा खून ठंडा हो गया है क्या? वो इतनी देर से आपको गाली गलौज कर रहा है और आप चुपचाप सुने जा रहे हैं, सुने जा रहे हैं, सुने जा रहे हैं। तो खून ठंडा होना मीन्स उत्साह से रहित होना या भयभीत हो जाना। इसका मुहावरा, इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा, आतंकवादियों को देखकर मेरा तो खून ठंडा पड़ गया। आतंकवादियों को देख करके मैं बिल्कुल डर गया, भयभीत हो गया, हाँ? मेरा उत्साह ठंडा हो गया, उत्साह रहित हो गया। तो खून ठंडा होना मीन्स भयभीत होना या उत्साह से रहित होना। आतंकवादियों को देखकर मेरा तो खून ठंडा पड़ गया। अगला मुहावरा है <clears throat> मोटा पैसा। कहते हैं ना, मोटी रकम मिलेगी ऐसा काम करो तो। मोटा पैसा का मतलब क्या हो गया? अयोग्य पुत्र, ओ सॉरी, खोटा पैसा, सॉरी ये है मोटा नहीं है, ये है खोटा, खोटा पैसा है ना, खोटा पैसा मैंने गलत पढ़ लिया था। खोटा पैसा, अयोग्य पुत्र होना है, खोटा सिक्का होना, खोटा पैसा होना, अयोग्य पुत्र होना। कभी कभी खोटा पैसा भी काम आ जाता है, है ना, कभी कहते हैं ना, कभी कभी खोटा पैसा भी या खोटा सिक्का भी काम आ जाता है। अगला देखते हैं <clears throat> खोपड़ी खाना या खोपड़ी चाटना। अरे तो तुमने खोपड़ी चाट ली इतनी देर से, तो खोपड़ी चाटने का अर्थ होता है बहुत बातें करके परेशान करना। खोपड़ी चाटना या खोपड़ी खाने का मतलब होता है बहुत बातें करके परेशान करना। इसका वाक्य प्रयोग करेंगे, अरे भाई मेरी खोपड़ी मत खाओ, जाओ यहाँ से। कहते हैं ना आप लोग, अरे भाई मेरी खोपड़ी मत खाओ, जाओ यहाँ से। अगला मुहावरा है खोपड़ी खाली होना। अरे तुम्हारी खोपड़ी खाली है क्या? बिल्कुल कहते हैं ना, कुछ विचार नहीं आ रहा तुम्हारे खोपड़ी में। तो खोपड़ी खाली होने का मतलब क्या होता है? श्रम करके दिमाग का थक जाना। मेरी खोपड़ी तो खाली हो गई भाई इतनी देर से काम करते करते। श्रम करके दिमाग थक थक जाना है, अर्थात उसे पढ़ाकर तो मेरी खोपड़ी खाली हो गई, फिर भी उसे कुछ समझ नहीं आया। खोपड़ी खाली होना, श्रम करके दिमाग का दही बना लेना, अर्थात श्रम करके दिमाग थक जाना। उसको पढ़ाते पढ़ाते मेरा दिमाग या मेरी खोपड़ी खाली हो गई, लेकिन उसकी समझ में नहीं आया। <clears throat> अगला देखते हैं, खोपड़ी गंजी करना। खोपड़ी गंजी करने का मुहावरा होता है बहुत बहुत मारना पीटना। तुमने तो मार मार कर मेरी खोपड़ी गंजी कर दी, अर्थात बहुत मारपीट करना, मारना पीटना। इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा, लोगों ने मार मार कर चोर की खोपड़ी गंजी कर दी। अगला मुहावरा है खोपड़ी पर लादना। खोपड़ी पर लादना, इसका अर्थ होता है किसी के जिम्मे जबरन काम मढ़ना। कहते तुम तो मेरी खोपड़ी में बैठे हुए हो इतनी देर से यार, अर्थात किसी के ज़िम्मेदारी को जबरन मढ़ देना, जबरन लाद देना। इसका मुहावरा, इसका वाक्य प्रयोग देखते हैं। अधिकतर कर्मचारियों के छुट्टी पर जाने के कारण एक या दो कर्मचारियों की खोपड़ी पर काम लादना पड़ा। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अगला मुहावरा है <coughs> एक्सक्यूज मी, <coughs> अगला मुहावरा है खोल कर कहना। खोल कर कहना अर्थात स्पष्ट बातें करना। अरे खोल कर कहिए ना, स्पष्ट बातें करिए ना, ना? खोल कर कहना अर्थात स्पष्ट कहना। इसका वाक्य प्रयोग होगा, मित्र जो कहना है खोल कर कहो, खुल कर कहो या खोल कर कहो, बात एक ही है। मुझसे कुछ भी मत छुपाओ, अर्थात जो भी कहना है खुल कर कहिए, मुझसे मत छुपाइए, खोल कर जो बात कहना है कहिए। अब देखिए अगला मुहावरा है खोज खबर लेना। अरे देखो तो वो चला गया है बहुत दिन से आया नहीं, खोज खबर ले लो उसकी। खोज खबर लेना मीन्स क्या होता है? समाचार मिलना, अर्थात समाचार प्राप्त करना, समाचार मिलना। मदन के दादाजी घर छोड़कर चले गए, बहुत से लोगों ने उनकी खोज खबर ली तो भी उनका कहीं पता नहीं चला। खोज खबर, समाचार मिलना, कहीं पर कोई समाचार नहीं मिल रहा है, कहीं पर कोई खोज खबर नहीं मिल रही उनकी। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> खोद खोद कर पूछना। अरे भाई तुम तो बिल्कुल खोद खोद करके पूछ रहे हो। खोद खोद कर पूछना का मतलब क्या होता है? अनेका अनेक प्रश्न पूछना। खोद खोद कर पूछना, अनेका अनेक प्रश्न पूछना। इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा, खोद खोद कर पूछना बंद करो, मैं इस तरह के सवालों के जवाब नहीं दूँगा। खोद खोद कर पूछना बंद करो, मैं इस तरह के सवालों के जवाब नहीं दूँगा। खोद खोद कर पूछना मीन्स अनेकों अनेकों बार पूछना। अगला मुहावरा है गले का हार होना। वाह, गले का हार होना मीन्स क्या? बहुत प्रिय होना, बहुत प्यारा होना। गले का हार होना, बहुत ज़्यादा प्रिय होना। इसका वाक्य प्रयोग बनेगा तो लक्ष्मण राम के गले का हार थे, या राम सोहन के गले का हार है। ये भी बना सकते हैं, अपने अनुसार भी आप बना सकते हैं, आप अपने व्यवहारिक सेंटेंसेस बना सकते हैं। अगला मुहावरा है गर्दन पर सवार होना। गर्दन पर सवार होना मतलब क्या हुआ? पीछा ना छोड़ना। अरे भाई तुम तो मेरी गर्दन पर ही सवार हो गए हो, अर्थात मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहे हो, तो जब देखो तो मेरे गर्दन पर सवार रहते हो। अगला मुहावरा है गला गला छूटना। <clears throat> गला छूटने का मतलब क्या होता है? पिंड छोड़ना, अर्थात तुम मेरा गला कब छोड़ोगे भाई, तुम मेरा पिंड कब छोड़ोगे भाई, तुम मेरा साथ कब छोड़ोगे भाई। वाक्य प्रयोग हो जाएगा, उस कंजूस की दोस्ती टूट टूट ही जाती तो गला छूटता। <laughs> उस कंजूस की दोस्ती छूट जाती तो गला छूटता। आगे बढ़ते हैं, गर्दन पर छुरी चलाना। अच्छा है ना, गर्दन पर छुरी चलाना अर्थात नुकसान पहुंचाना। गर्दन पर छुरी चलाओगे नुकसान तो होएगा ही, तो गर्दन पर छुरी चलाना अर्थात नुकसान पहुंचाना। मुझे पता चल गया कि विरोधियों से मिलकर किस तरह मेरे गले पर छुरी चला रहे थे। मुझे पता चल गया कि विरोधियों से मिलकर किस तरह मेरे गले पर छुरी चला रहे थे। गर्दन पर छुरी चलाना मीन्स नुकसान पहुंचाना। अगला है गड़े मुर्दे उखाड़ना। कहते ना गड़े मुर्दे मत उखाड़ो भाई, पुरानी बातें हैं। तो गड़े मुर्दे उखाड़ना मीन्स क्या होता है? दबी हुई बात फिर से उभारना। गड़े मुर्दे उखाड़ना, दबी हुई बात फिर से उभारना। वाक्य प्रयोग हो जाएगा, जो हुआ सो हुआ, अब गड़े मुर्दे उखाड़ने से क्या लाभ। जो हुआ सो हुआ, अब गड़े मुर्दे उखाड़ने से क्या लाभ। अगला शब्द देखिएगा, गुल खिलाना। अरे भाई क्या गुल खिला रहे हो उनके साथ मिल करके। गुल खिलाना मीन्स क्या? नई बात का भेद खुलना या विचित्र बातें होना। है, गुल खिलाना, विचित्र बातें होना। सुनते रहिए, देखिए अभी क्या गुल खिलेगा, देखिए अभी क्या गुल खिलेगा, है ना। आगे है गिरगिट की तरह रंग बदलना। देखो ना, उस पर विश्वास मत करना, वो गिरगिट की तरह रंग बदलता है। गिरगिट की तरह रंग बदलना मीन्स क्या होता है? बातें बदलना। वो अपने एक बात पर स्थायी नहीं, स्थायी नहीं रहता है, गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है, अर्थात बातें बदलता रहता है। वाक्य प्रयोग हो जाएगा, गिरगिट की तरह रंग बदलने से तुम्हारी कोई इज्जत नहीं होगी, <clears throat> या गिरगिट की तरह रंग बदलने से तुम्हारी कोई इज्जत नहीं करेगा। अगला मुहावरा है गाल बजाना। गाल बजाना मतलब क्या होता है? डींग हाँकना। डींग हाँकना क्या होता है? अर्थात बड़ी बड़ी बातें करना, खूब अपनी प्रशंसा अपनी तारीफ करना। तो गाल बजाना मीन्स डींग हाँकना। जो करता है वही जानता है, गाल बजाने वाले क्या जाने। अर्थात जो मेहनत करता है वही जाने, बाकी बोलने वाले क्या जाने। तो वही है, जो करता है वही जानता है, गाल बजाने वाले क्या जाने। अगला देखिए मुहावरा है गिन गिन कर पैर रखना। गिन गिन कर पैर रखने का अर्थ होता है सुस्त चलना, हद से ज़्यादा सावधानी बरतना। अरे भाई चलते रहिए, आराम से चलिए, अब ये थोड़े ना गिन गिन करके पैर रखेंगे आप। गिन गिन कर पैर रखना में सुस्त चलना, हद से ज़्यादा सावधानी बरतना। इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा, माना कि थक गए हो मगर गिन गिन कर पैर क्या रख रहे हो, शाम के पहले घर पहुंचना है या नहीं, इसलिए तेज चलो, गिन गिन कर पैर मत रखो, देर हो जाएगी भाई साहब। अगला मुहावरा है गुस्सा पीना। गुस्सा पीना का अर्थ होता है क्रोध दबाना, अर्थात वो गुस्से को घूट, गुस्सा को, गुस्से को जो है घूट बनाकर पी गया। तो गुस्से को पी सकता है क्या? एक मुहावरा है, इसका सच्चे में अर्थ होता है क्रोध को दबा लेना। इसका मुहावरा, इसका अर्थ वाक्य प्रयोग देखते हैं, गुस्सा पीकर रह गया। चाचा का वह मुँह लगा ना होता तो उसकी गत बना छोड़ता। अर्थात मैं अपने गुस्से को पी गया। मैं अगर वो मेरा दोस्त ना होता तो उसे वहीं पर पटक के मारता। <laughs> ऐसे बोलते हैं ना। अगला शब्द देखिए, अगला मुहावरा है गूलर का फूल होना। अरे भाई तुम तो गूलर के फूल हो गए हो, बहुत दिन बाद दिखाई दिए हो। तो गूलर का फूल होना मीन्स लापता होना। गूलर का फूल, भाई गूलर का फूल तो बहुत कम लोग देखते हैं, शायद किस कभी किसी ने देखा भी नहीं है ना, बाहर होता नहीं वो तो फल के अंदर ही उसका फूल होता है। तो गूलर का फूल होना मीन्स लापता होना। वह तो ऐसा गूलर का फूल हो गया है कि उसके बारे में कुछ कहना ही मुश्किल है। वो तो गूलर का फूल हो गया है भाई, दिखाई ही नहीं पड़ता है। गूलर का फूल होना मीन्स लापता होना। अगला है गुदड़ी का लाल। अच्छा है ना, गुदड़ी का लाल होना अर्थात गरीब के घर में गुणवान का उत्पन्न होना। गुदड़ी का लाल, गुणवान उत्पन्न होना गरीब के घर में, अर्थात गरीब के घर में गुणवान बच्चे का, गुणवान व्यक्ति का उत्पन्न होना। अपने वंश में प्रेमचंद्र सचमुच गुदड़ी के लाल थे। भाई गरीब परिवार से थे ही, लेकिन आज देखिए हिंदी साहित्य में उनका राज्य है, एक छत्र राज्य है। तो अपने वंश में प्रेमचंद्र सचमुच गुदड़ी के लाल थे। अगला मुहावरा है गांठ में बांध लेना, अर्थात गठिया लो, गांठ बांध लो ये बात। इसका मतलब क्या होता है? खूब याद रखना। गठिया लो, गांठ बांध करके रख लो, अर्थात खूब अच्छे से इस बात को याद रख लो। वाक्य प्रयोग कैसे होगा? यह बात गांठ में बांध लो, तंदुरुस्ती रही तो सब रहेगा। भाई अगर स्वस्थ हैं तभी तो सब कुछ है। A healthy body has a healthy mind कहा गया है ना। तो गांठ में बांध लो, अर्थात खूब अच्छे से याद रख लो कि तंदुरुस्ती रही तो सब रहेगा। अगला है गुड़ गोबर करना। अरे भाई तुमने सब गुड़ गोबर कर दिया। गुड़ गोबर करना में क्या हुआ? बना हुआ काम बिगाड़ देना, बनाया काम बिगाड़ना। तो बीरू ने जरा सा बोलकर सब गुड़ गोबर कर दिया। गुड़ गोबर करना अर्थात बना हुआ काम बिगाड़ देना। अगला देखिए भाई, गुरु घंटाल। अरे भाई तुम तो पूरे गुरु घंटाल हो। गुरु घंटाल मीन्स दुष्टों का नेता या सरदार। गुरु घंटाल, गुरु घंटाल मीन्स दुष्टों का नेता या सरदार होना। इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा, अरे भाई मोनू तो गुरु घंटाल है, उससे बचकर रहना। अरे भाई मोनू तो गुरु घंटाल है, उससे बचकर रहना। गुरु घंटाल मीन्स दुष्टों का नेता या सरदार होना। तो प्यारे बच्चों, ये थे आज के प्रमुख मुहावरे, उनका अर्थ और उनका वाक्य प्रयोग। I hope आपको क्लास आनंद आया होगा। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों को शेयर करेंगे। मिलते हैं फिर नई क्लास में, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।